हेलो हेलो, कैसे हो स्टूडेंट? मैं हूँ आपका अपना गोपाल यादव और मैं आप सभी को CLR EDUCATION में स्वागत करता हूँ। जैसा कि हम लोग human eye and colourful world chapter पढ़ रहे हैं क्लास 10th का, उसमें हम लोगों ने लेक्चर 4 कर लिए, आज हम लेक्चर 5 करेंगे। पूरे इस चैप्टर को हम लोगों ने 3 पार्ट में डिवाइड किया था। फर्स्ट पार्ट था ह्यूमन आई एंड डिफेक्ट था, दूसरा पार्ट था हमारा डिस्पर्सन ऑफ लाइट, और तीसरा पार्ट जो है हमारा अभी आज जो पढ़ेंगे वो है एटमॉस्फेरिक refraction. क्या है बेटा? Atmospheric refraction. तो आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो हमारा है atmospheric refraction. Atmospheric refraction. देखिए atmospheric refraction को अगर आप ध्यान से देखिएगा, ठीक, atmospheric refraction को आप अगर ध्यान से देखते हैं तो इसमें पाया क्या जाता है कि एटमॉस्फेयर से एटमॉस्फेरिक बना है, यानी कि हम लोग को जो भी चीज़ देखना है बेटा, जो भी चीज़ देखना है वैसा refraction जो अर्थ एटमॉस्फेयर के अंदर होता हो, ठीक, और एटमॉस्फेयर के, अ, अंदर जो एयर होता है उसके वजह से जो refraction ऑफ लाइट होगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? Atmospheric refraction. ओके, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? The refraction due to air और dust particle present in Earth's atmosphere is known as atmospheric refraction. ठीक, मतलब कि देखिए अर्थ एटमॉस्फेयर के अंदर जो एयर होता है और जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उसके वजह से अगर किसी, अ, रे ऑफ लाइट का refraction हो रहा है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे बेटा? Atmospheric refraction. तो देखिए इसमें atmospheric refraction, अ, देखने के लिए हम लोग को दो चीज़ों पे ध्यान देना है। जैसे कि मान लीजिए ये हमारा अर्थ है बेटा, क्या है ये? अर्थ है, इसको हमने अर्थ मान लिया, ठीक, और अर्थ के ऊपर ये हमारा एटमॉस्फेयर है, ठीक, ये क्या है? एटमॉस्फेयर है। ओके, तो देखिए अर्थ सरफेस से जो एटमॉस्फेयर का जो पूरा मैक्सिमम जो उसका टॉप ऑफ एटमॉस्फेयर होता है वो लगभग 30 से 35 किलोमीटर के आसपास होता है। जैसे अर्थ सरफेस है उससे 30 टू 35 किलोमीटर ऊपर तक जाइएगा तहाँ जहाँ तक वो क्या है हमारा एटमॉस्फेयर है। तो देखिए एटमॉस्फेयर है, तो इस एटमॉस्फेयर में एयर बहुत सारा रहता है। एटमॉस्फेयर का मतलब क्या है? एटमॉस्फेयर का मतलब ये होता है कि जहाँ पे एयर का प्रेजेंस हो, ठीक, इसके ऊपर एटमॉस्फेयर नहीं, एटमॉस्फेयर देखिए ये है बेटा, एक टी एम लिख देते हैं, एटमॉस्फेयर। ये हमारा क्या है, अर्थ है, ठीक। तो अर्थ सरफेस के ऊपर क्या है, एटमॉस्फेयर है, और ये टॉप पोजीशन ऑफ एटमॉस्फेयर है, ठीक। इसके ऊपर क्या है, एयर नहीं है, जहाँ तक अर्थ और ये एटमॉस्फेयर के बीच में ही सारा जो है एयर है। समझ में आई बात है? इतना तो आप लोग समझदार हो, ये तो बहुत ईजी से समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक। अब देखिए इसमें क्या होता है कि हमें पता है एक चीज़ कि जैसे जैसे अर्थ सरफेस के ऊपर जाते हैं हम लोग, अर्थ सरफेस के ऊपर जाते हैं तो जो, अ, एयर का जो डेंसिटी होता है वो घटता है बेटा। एयर का डेंसिटी क्या होता है, घटता है। जैसे हम लोग, अ, हाई अल्टीट्यूड पे जाते हैं, मान लीजिए कहीं पे, अ, पहाड़ उहाड़ पे चढ़ते हैं, थोड़ी ऊंचाई पे जाते हैं, तो क्या होता है वहाँ पे ऑक्सीजन लेवल घट जाता है। आप पढ़े भी होंगे और देखे भी होंगे कि क्या होता है कि जो पर्वत, पर्वतारोही, जो माउंटेनियर्स होते हैं, जो माउंटेन वगैरह पर चढ़ने का काम करते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, वो पीछे ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे वो ऊपर जाते हैं ऑक्सीजन लेवल घटता है। ऑक्सीजन लेवल क्यों घटता है बेटा? क्योंकि अर्थ सरफेस से जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाएंगे, अर्थ सरफेस से जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो, अ, एयर का जो डेंसिटी होता है, एयर डेंसिटी डिक्रीज करता है। डेंसिटी क्या होता है, डिक्रीज करता है। ऊपर जाएंगे तो अर्थ से ऊपर जाएंगे एटमॉस्फेयर के टॉप मोस्ट की ओर, ठीक। तो हाई अल्टीट्यूड पर जाते हैं तो एयर का डेंसिटी क्या होता है बेटा, कम होते जाता है। इसका मतलब क्या है कि ये जो अर्थ के जो आजू बाजू का जो पार्ट है वो क्या होगा, सबसे ज़्यादा डेंसर होगा, ओके। यानी कि हम लोग अर्थ की ओर नीचे आते हैं, ठीक, तो क्या होगा, डेंसिटी, डेंसिटी ऑफ एयर क्या होता है, इंक्रीजेज, ठीक। तो देखिए अब क्या होता है, एटमॉस्फेरिक refraction को हम लोग कैसे समझेंगे। ये तो समझ में आ गया कि एटमॉस्फेयर की ऊपरी, ऊपर की ओर हम जाते हैं, जैसे जैसे ऊंचाई पे जाएंगे तो हमारा क्या होगा, एयर का जो डेंसिटी है वो कम होते जाएगा, और नीचे आएंगे अर्थ सरफेस की तरफ तो एयर का डेंसिटी क्या होगा बेटा, इंक्रीज करेगा। तो देखिए एक चीज़ क्या होता है, atmospheric refraction कहाँ से स्टार्ट होता है। हम लोग को पता हो, है कि refraction का मतलब क्या होता है कि डेंसिटी ऑफ मीडियम चेंज होना, ठीक, मीडियम चेंज होना या मीडियम का डेंसिटी चेंज होगा, ठीक। तो जहाँ जहाँ मीडियम चेंज होगा या डेंसिटी ऑफ मीडियम चेंज होगा वहाँ वहाँ क्या होता है, लाइट रेज का बेंडिंग होता है, और bending of light ray is called refraction, ठीक, when passing from one medium to another medium, ठीक। तो क्या होता है कि देखिए मान लीजिए ये, अ, सन है, ये सन है, ठीक, सूर्यदेव है ये, तो यहाँ से रे ऑफ लाइट आ रही है, ठीक, रे ऑफ लाइट आ रही है, ठीक। तो इसके देखिए एटमॉस्फेयर के ऊपर वाला पार्ट को तो हम लोग वैक्यूम लेंगे, एटमॉस्फेयर के ऊपर वाला पार्ट को क्या लेंगे, वैक्यूम लेंगे, क्योंकि ऊपर एटमॉस्फेयर नहीं, यानी कि एयर नहीं होगा बेटा, एयर नहीं होगा तो वैक्यूम होगा। वैक्यूम का डेफिनेशन क्या होता है, वैक्यूम का यही डेफिनेशन होता है ना कि जहाँ लैक ऑफ एयर, मतलब जहाँ पे एयर है ही नहीं, एयर फ्री स्पेस को हम लोग क्या बोलते हैं, वैक्यूम बोलते हैं, ठीक। तो एटमॉस्फेयर जहाँ तक है वहाँ तक तो एयर है, ठीक, इसके ऊपर क्या है, एयर नहीं है, वैक्यूम है, यानी कि वैक्यूम में लाइट रे जो होता है स्ट्रेट लाइन में प्रोपेगेट करती है, ठीक। वैक्यूम में रे ऑफ लाइट क्या करता है, स्ट्रेट लाइट में प्रोपेगेट करती है, यानी कि ट्रेवल करती है, ठीक। लेकिन जैसे ही ये एटमॉस्फेयर में इंटर करेगा बेटा, ठीक, जैसे ये रे जो है एटमॉस्फेयर में इंटर करेगा, तो अभी अभी मैंने बताया कि जो ऊपर जितना भी ऊपर जाते हैं तो एयर क्या होगा, रेयरर होगा, इसका डेंसिटी क्या होगा, रेयरर होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, डेंसिटी रेयरर होगा, ओके। तो रेयरर से डेंसर की ओर, जैसे जैसे नीचे आएगा रेयरर से डेंसर की ओर आएगा, ओके। और रेयरर से डेंसर की ओर जब आएगा बेटा ये रे ऑफ लाइट, तो क्या होगा कि जब मीडियम का डेंसिटी चेंज होगा तो उसका स्पीड चेंज होगा। क्या होगा, मीडियम का डेंसिटी चेंज होगा, क्योंकि देखिए ऊपर से नीचे की ओर आएगा तो डेंसिटी तो चेंज होगा ही, क्योंकि नीचे क्या होता है, एयर क्या होता है, ज़्यादा डेंसर होता है, और ऊपर क्या होता है, एयर कम डेंसर होता है, यानी कि रेयरर होता है। समझ में आई बात? तो जैसे जैसे ये ray of light earth surface की ओर आएगी, वैसे वैसे एयर का जो है एटमॉस्फेयर में डेंसिटी इंक्रीज करेगा, ओके। एयर का डेंसिटी जहाँ जहाँ इंक्रीज करेगा, यानी कि वहाँ वहाँ क्या होगा, बेंडिंग, ये स्पीड ऑफ लाइट क्या होगा, चेंज होगा, डेंसिटी चेंज यानी कि speed of light change, speed of light change तो बेंडिंग ऑफ लाइट हो जाएगा। अब बेंडिंग ऑफ लाइट को हम लोग क्या बोलते हैं, refraction बोलते हैं। तो चलिए यहाँ पे लिख देते हैं, आ, डेंसिटी चेंजेज, ठीक। तो speed of, speed of light change, उसके बाद क्या हो जाएगा, स्पीड ऑफ लाइट चेंज होगा तो एंगल ऑफ रे चेंज होगा, यानी कि बेंड करेगा, angle of ray changes means bending of light हो जाएगा, ठीक, बेंडिंग ऑफ लाइट हो जाएगा। अब बेंडिंग ऑफ लाइट को ही हम लोग क्या करते हैं, कहते हैं refraction, ठीक, यही हो गया हमारा। तो ये जो पॉइंट है इसको आप लोग हमेशा ध्यान में रखना, इसको डबल स्टार करके हमने ये कर दिया है। क्यों, क्या होता है कि जैसे जैसे रे ऑफ लाइट आएगा डेंसिटी चेंज होगा एयर का, डेंसिटी चेंज होगा बेटा तो लाइट रेज का स्पीड चेंज हो जाएगा, ठीक, स्पीड ऑफ लाइट चेंज होगा, स्पीड चेंज होगा तो एंगल ऑफ लाइट चेंज हो जाएगा, ठीक, और एंगल चेंज होगा तो बेंडिंग ऑफ लाइट होगा, एंगल चेंज होता है तभी तो बेंड होता है रे ऑफ लाइट। अब बेंडिंग ऑफ लाइट को हम लोग क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर, तो इसी को हम लोग क्या बोल देंगे, एट सॉरी refraction, तो इसी को बोल देंगे हम लोग एटमॉस्फेरिक refraction, atmospheric refraction, समझे। तो कुल मिला के यही पूरा प्रोसेस होता है एटमॉस्फेरिक refraction में, ठीक। एटमॉस्फेरिक refraction होने का मेन रीजन क्या है, एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट एयर की डेंसिटी, एयर की डेंसिटी जैसे जैसे ऊपर जाते हैं डिक्रीज करता है और नीचे आते हैं इंक्रीज करता है। तो ये हमारा क्या है बेटा, ये, ये एटमॉस्फेरिक refraction होता है। अब इसके कुछ कुछ एटमॉस्फेरिक refraction के कुछ कुछ इफेक्ट्स होते हैं बेटा। वो इफेक्ट क्या है कि एटमॉस्फेरिक refraction की वजह से twinkling of star होता है, ठीक, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, ठीक। तो ये आपका एटमॉस्फेरिक refraction की वजह से ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार पढ़ेंगे हम लोग। फिर स्टार जो होता है एक्चुअल में जो साइज होता है उससे बड़ा दिखता है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा सा स्पेस को क्लियर करेंगे और उसके बाद हम लोग twinkling of star, हाँ तो अब हम लोग को पढ़ना है बेटा twinkling of star, यानी कि little little twinkle twinkle little star हम लोग को पढ़ना है, ठीक। तो देखिए twinkling of star क्यों होता है, due to atmospheric refraction, due to atmospheric refraction he, atmospheric refraction, इसके वजह से ही हमारा क्या होता है, twinkling of star होता है। अब देखिए क्या होता है कि फिर से हम लोग अर्थ और ये आ, इसका स्टार का, अर्थ और एटमॉस्फेयर का डायग्राम बनाएंगे, ठीक। रुक जा बेटा जी, फिर से बना देते हैं, इसमें कौन सी बड़ी चीज़ है, ठीक। तो ये हो गया हमारा अर्थ, ये हो गया हमारा एटमॉस्फेयर, ओके, ये हम लोगों ने बना लिया, ठीक। तो देखिए इसमें क्या होता है कि twinkling of star में क्या होता है, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग क्या बोल देंगे कि स्टार बना देते हैं। अरे बनाने आ गया, वाह, स्टार तो बना दिया। तो देखिए स्टार बन गया। तो अब स्टार जो होता है बेटा, इसके पास खुद का लाइट होता है, ये खुद लाइट एमिट करता है और बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे होता है। अर्थ सरफेस से स्टार जो होता है बहुत ज़्यादा दूरी पे रहता है, ठीक। तो यहाँ से जो रे ऑफ लाइट आने वाली होता है वो हम लोग सिंगल ये पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट मानते हैं कि स्टार को क्या बोलते हैं, पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट हम लोग मानेंगे, ठीक। अब पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट से एक सिंगल रे को हम लोग कंसीडर करते हैं, ठीक। तो अब देखिए क्या होता है, ये जो जैसे हम लोग अभी एटमॉस्फेरिक refraction पर हैं, जो सनलाइट लिए थे, वैसे यहाँ पे क्या लेंगे, स्टार लाइट लेंगे, ठीक। जो ray coming from star, ray coming from star, ठीक, ये रे आया, ठीक। तो ये तो क्या है, ये वाला एरिया जो है क्या है हमारा वैक्यूम की तरह काम करता है, और ये क्या है हमारा एटमॉस्फेयर, ओके, और ये हमारा क्या है अर्थ, ठीक, ये है, ओके। तो देखिए जैसे वैक्यूम से अंदर जैसे ही इंटर करेगा ये रे ऑफ लाइट, तो एटमॉस्फेयर के अंदर जैसे ही ये इंटर करेगा एटमॉस्फेयर में, तो क्या होगा कि यहाँ पे एयर का जो डेंसिटी है बहुत ये रहेगा, वेरी करेगा। ऊपर क्या होगा, कम होगा, यानी कि रेयरर होगा, और नीचे क्या होगा, डेंसर आएगा। तो जैसे जैसे नीचे की ओर आएगा, यानी कि एयर का डेंसिटी क्या होगा बेटा, इंक्रीज करेगा। और जहाँ जहाँ एयर का डेंसिटी इंक्रीज करेगा वहाँ वहाँ क्या होगा, स्पीड ऑफ लाइट क्या होगा बेटा, चेंज होगा। स्पीड ऑफ लाइट जब चेंज होता है तो अभी अभी मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिखा था डबल स्टार में करके, यहाँ पे अभी यहाँ पे लिखा था ना कि स्पीड ऑफ लाइट अगर चेंज होगा तो एंगल ऑफ क्या हो जाएगा, रे ऑफ लाइट भी चेंज होता है, और एंगल चेंज होता है तो क्या होता है, बेंडिंग होता है। समझ में? सेम प्रोसेस इसमें भी होगा, सेम प्रोसेस क्या होगा बेटा, इसमें भी होगा twinkling of star में। तो उस समय क्या होता है कि रे ऑफ लाइट आता था, जहां जहां एयर का डेंसिटी वेरी करेगा वहां वहां क्या करेगा कि हमारी आंखों तक कभी ब्राइट लाइट आएगा, कभी डिम लाइट आएगा स्टार से, ठीक ना। यानी कि जहां डेंसिटी ज़्यादा आता था अचानक से ज़्यादा इंटेंसिटी का लाइट हमारे पास आता है, और जहां डेंसिटी कम आता है वहां पे थोड़ा सा कम हो जाता है। यानी कि रेगुलर इंटरवल पे क्या होता है, कभी ब्राइट लाइट आएगा, कभी डिम हो जाएगा, कभी ब्राइट होगा, कभी डिम हो जाएगा, कभी ब्राइट होगा, कभी डिम हो जाएगा। यही फिनोमिनन क्या होता है, मल्टीपल टाइम कंटिन्यूअसली होते रहता है। समझ में? मल्टीपल टाइम क्यों होता है, क्योंकि मल्टीपल refraction होता है। क्योंकि देखिए इतना बड़ा एटमॉस्फेयर है, thirty two thirty five kilometre का एटमॉस्फेयर है, उसमें हर एक पोजीशन पे हर दो फीट पे, पाँच फीट पे, दस फीट पे, पाँच मीटर पे, पचास मीटर पे एयर का डेंसिटी क्या होता होगा, चेंज होता होगा। और जितनी बार एयर का डेंसिटी चेंज होगा उतनी बार यह क्या होगा बेटा, up down, bright and dim light हमारे आंखों तक पहुंचेगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, twinkling of star. तो twinkling of star क्यों होता है बेटा, atmospheric refraction की वजह से होता है। और atmospheric refraction जानते हो इनफाइनाइट टाइम होता है, इनफाइनाइट टाइम, क्योंकि इसमें कहाँ कहाँ एयर वेरी कर रहा है हम लोग को पता नहीं है। समझ में आई बात? तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ टाइम होता है, यानी कि मल्टीपल refraction बोलते हैं इसको, ठीक। atmospheric refraction क्या होता है, मल्टीपल refraction होता है। और इतनी बार यहाँ पर refraction होता है कि कभी-कभी ब्राइट लाइट हमारी आंखों तक पहुंचती है इसकी, और कभी-कभी क्या होता है, डिम लाइट होता है, ठीक। तो ये अंदर आएगा, ठीक, ऐसे आएगा, ऐसे करके ऐसे करके मल्टीपल नागिन डांस करेगा ये, ठीक, मल्टीपल refraction होगा और ऐसे करके हमारे आंखों तक यहाँ पहुँचेगा, नयन, हमारे नयन चक्षु, ठीक। और हम लोग कभी ब्राइट लाइट आते दिखाई देगा तो कभी ये नागिन डांस, कौन सा कौन सा डांस होगा हम लोग को भी पता नहीं, ये हमने बना दिया कुछ ऐसे ही, ठीक ना। ये इतनी बार बेंडिंग होगा, कहाँ कहाँ जाएगा, कितनी नागिन डांस करेगा, ये किसी को पता नहीं। समझ में आई भाई? इतनी बार इसका refraction होगा क्योंकि बहुत ज़्यादा एयर का डेंसिटी क्या होगा, वेरी करेगा, हर एक पोजीशन पे दो दो फीट पे, पाँच पाँच फीट पे, दस दस फीट पे, पचास मीटर पे, दस सौ मीटर पे ऐसे वेरी करेगा। और कितना density thirty two thirty five kilometre का डिस्टेंस होता है एटमॉस्फेयर का, समझे। तो मल्टीपल refraction होगा, मल्टीपल refraction की वजह से क्या होगा, क्या होगा कि twinkling of star होता है, ठीक। तो ये था बेटा हमारा twinkling of star. अब हम लोग पढ़ेंगे कि स्टार क्यों जो एक्चुअल पोजीशन से दूर क्यों दिखता है, लार्जर क्यों दिखता है।
देखिए टॉपिक हमारा लिखा हुआ है the star seems higher than they actually are. मतलब क्या होता है, ये टॉपिक क्या बोल रहा है कि जो एक्चुअल में स्टार जहाँ होता है ना उससे कुछ हाइट पे ज़्यादा दिखता है हमें, ठीक ना, कुछ दूरी पे दिखता है, ठीक। तो जैसे देखिए वो क्यों होता है, ये भी एटमॉस्फेरिक refraction की वजह से ही होता है। क्यों होता है बेटा कि मान लीजिए देखिए ये स्टार है, यहाँ पे हमारे आँख है, ये क्या है, ये हमारी आई है, ठीक, जिसे हम लोग को देखना है। तो ये जो आएगा यहाँ से जो रे ऑफ लाइट आएगा ऐसे करके आएगा, ठीक। क्या इसको थोड़ा सा और उधर बना देते हैं, ज़्यादा अच्छा दिखेगा। इसको आँख को थोड़ा हम दूर लेके जाते हैं, ठीक। तो ये आँख आ गया इधर, ठीक, ये आई हो गया, ठीक। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ से अगर रे ऑफ लाइट आएगा ऐसे, ठीक, तो चूंकि हमें पता है कि जैसे जैसे नीचे आएंगे तो वैसे वैसे क्या होगा, डेंसिटी ऑफ एयर बढ़ेगा। तो डेंसिटी ऑफ मतलब रेयरर से डेंसर की, ये रेयरर है और ये क्या है, डेंसर है, ओके। तो रेयरर से डेंसर की ओर बेटा जैसे लाइट आती है तो बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल होता है। क्या होता है, टुवर्ड्स द नॉर्मल, यानी कि बेंड करेगा अंदर की ओर, ठीक। और ये अंदर की ओर बेंड करेगा तो क्या होता है, बेंडिंग ऑफ लाइट जो होता है, एक चीज मैंने बताया था refraction में क्या होता है, ठीक। और रिफ्लेक्शन समय भी जब रिफ्लेक्ट करता है लाइट तो पीछे से क्या होता है बेटा, ये जो है क्या गया, कहाँ गया, हाँ यहाँ से पीछे से क्या होगा, ये धुआं फेंकते जाता है, ठीक ना। ये रे ऑफ जैसे जैसे बेंड करेगा वो पीछे से धुआं फेंकते जाता है और ये धुआं कुछ ऐसे जा करके और यहाँ पे एक स्टार बना जाता है, वो जो कि वर्चुअल होता है। क्या होता है बेटा, virtual image of this star बनाएगा। ये जो बड़ा जो ये एस वन है, ये एस है, ये स्टार है, और ये क्या बोल देंगे इसको, एस डैश बोल देंगे, यानी कि वर्चुअल इमेज बनता है। तो देखिए एक्चुअल में होता क्या है, जैसे हम लोग शिफ्टिंग पढ़े थे, लेटरल शिफ्ट पढ़े थे ना refraction ऑफ लाइट में, ठीक। तो लेटरल शिफ्ट में हम लोग पढ़ते थे कि नीचे अगर आ, पानी के अंदर कॉइन रखा हुआ है, ठीक, तो कॉइन थोड़ा सा ऊपर दिखता था। क्यों होता था, उसमें भी refraction होता था। तो यहाँ पे भी refraction होता है। कौन सा refraction हो रहा है बेटा, atmospheric refraction. कौन सा refraction, atmospheric refraction हो रहा है, ठीक। कैसे हो रहा है, जैसे जैसे ये रे ऑफ लाइट नीचे की ओर आ रहा है, यानी कि रेयरर मीडियम से डेंसर की ओर आ रहा है, ठीक। तो रेयरर से डेंसर समय जाते टाइम क्या होता है कि ये बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल होगा। और जब जब बेंड होगा उसके पीछे क्या होगा, एक पीछे धुआं, जैसे रॉकेट ऊपर जाता है तो पीछे से धुआं फेंकते जाती है ना, ठीक, पीछे से धुआं फेंकते जाती है, वैसे ही क्या होता है कि ये पीछे एक इमेजिनरी लाइन छोड़ते जाता है और वो इमेजिनरी लाइन जा करके यहाँ पे एक इमेजिनरी यानी कि वर्चुअल स्टार हमें बना, बना हुआ दिखाता है, ठीक। तो वर्चुअल स्टार दिखता है। और देखिए ये देखिए ये यहाँ पे है और ये यहाँ से देखो इतना ऊपर बन गया, यानी कि एक्चुअल में ये था यहाँ, लेकिन हमें दिख कहाँ रहा, कहाँ रहा है, इतना ऊपर दिख रहा है, ठीक। तो ये जो हायर हुआ ना, यही क्वेश्चन कि the star seems higher than they actually are, मतलब एक्चुअली तो ये यहाँ पे है लेकिन दिख कहाँ रहा है बेटा, ये ऊपर दिख रहा है। समझ में आई बात? तो ये हमारा यही पढ़ना, तो कुछ नहीं होता, ये एटमॉस्फेरिक refraction की वजह से क्या होता है, स्टार का एक वर्चुअल इमेज बन जाता है जो कि हाइट में थोड़ा सा उससे ऊपर हमें दिखता है। और यही हमें पढ़ना था कि रहता तो नीचे है लेकिन हमें ऊपर दिखता है, क्यों? कि due to atmospheric refraction of light, ठीक। सबका कारण एक है, क्या है वो? Atmospheric refraction. अब देखिए इसमें एक और क्वेश्चन आता है, हम लोग को पढ़ना है कि हम लोग को अगला जो पढ़ना है कि ये डिले सन sunrise, नहीं नहीं, early sunrise and delay sunset वाला, मतलब जल्दी sunrise हो जाता है और क्या होता है <laughs> advance sunrise and delayed sunset, इसमें पढ़ लेते हैं। चलिए यहीं पे यहाँ कर देते हैं, advanced sunrise and delayed sunset, ठीक, ये है टॉपिक। इसमें ये भी होता है atmospheric refraction के। तो देखिए इसमें क्या होता है बेटा, इसमें बड़ा एक चीज आपको समझना होगा, ये हम लोग एक होरिजन मानते हैं, क्या मानते हैं? होरिजन। होरिजन एक इमेजिनरी लाइन माना जाता है बेटा फिजिक्स में, ठीक, जिस जो जिसके नीचे हम लोग मानते हैं ना कि यहाँ सन रहता है, ठीक, sunrise होने के पहले, ठीक, sunrise और सनसेट होता है ना, तो हम लोग मानते हैं कि ये जो होरिजन है उसके नीचे क्या है, तो सन होता है, ठीक, ये sunrise के पहले की बात है, ठीक। अब देखिए ये जो इसके नीचे है यानी कि ये वैक्यूम है, ठीक, हम लोग का एटमॉस्फेयर होरिजन के ऊपर एटमॉस्फेयर है हमारा, ठीक, एटमॉस्फेयर ये है, तो एटमॉस्फेयर तो ऑब्वियस सी बात है वैक्यूम से एटमॉस्फेयर क्या होता है, डेंसर होता है। तो देखिए यहाँ से क्या होता है कि पहले ही जैसे sunrise होता है ना, उसी टाइम हम लोग को दो मिनट पहले ही नीचे ही क्या होता है, नीचे से ही सन रेज जो है आना चालू होता है और ये बेंड होकर के ऐसे हमारी आंखों तक, हमारी आंख इधर रहेगा, ठीक, ये हमारी आई है, जाता है, ठीक। तो देखिए अब यहाँ से रेयरर से डेंसर की ओर जाएगा, तो डेंसर की ओर जाएगा तो बेटा बेंड्स टुवर्ड द नॉर्मल होगा, यानी कि जिधर डेंसिटी ज़्यादा होगा उधर की ओर बेंड करेगा। तो डेंसिटी तो सबसे ज़्यादा क्या होता है, अर्थ सरफेस के नज़दीक ही होता है, ठीक, अर्थ सरफेस के नज़दीक ज़्यादा होता है। तो देखिए ये होता है। और यहाँ से क्या होता है बेटा, यहाँ से बेटा जी क्या होता है, यहाँ पे ये पीछे रॉकेट आगे जाएगा और पीछे धुआं फेंकते जाएगा, ठीक है, और ये धुआं जो है बेटा यहाँ पे आकर के एक वर्चुअल जो है हमारा सन का निर्माण करता है, ठीक। और हम लोगों को जो है एक्चुअल में सन नीचे ही रहता है, लेकिन हम लोगों को दिख कहाँ जाता है, ऊपर, ठीक। और ये जो दिखने का बीच का जो समय होता है वो होता है दो मिनट। क्या होता है, दो मिनट। कैसे दिखा बेटा, ये हम लोग वर्चुअल सन देखते हैं, रियल में यहीं पर रहता है, होरिजन के नीचे ही रहता है सन, लेकिन दो मिनट पहले ही हम लोग को दिखाई देता है यहाँ पे। क्यों? एटमॉस्फेरिक refraction की वजह से। वो एटमॉस्फेरिक refraction कैसे होता है बेटा? जब यहाँ से सन रेज क्या होगा, इन यहाँ से निकलेगा और जैसे जैसे डेंसर, रेयरर से डेंसर की ओर जाएगा, वो बेंड्स टुवर्ड द नॉर्मल होगा, यानी कि जिधर ज़्यादा डेंसिटी होगा उधर की तरफ बेंड करेगा और हमारी हमारी आंखों तक जो आएगा हमें ये नहीं, ये दिखता है, ठीक, हमें ये दिखता है, ये जो सन है ये हमें यहाँ से दिखता है। समझ में आई बात? तो ये हो गया एडवांस sunrise. ये क्या है बेटा? ये है ये एडवांस sunrise, ठीक, क्योंकि दो मिनट पहले ही हमें दिख जाता है, दो मिनट तक यहीं पर आता है, लेकिन हम लोग को दो मिनट पहले ही दिख जाता है। अब हम लोग देखेंगे बेटा सन, ये delayed sunset, तो ये भी सेम होता है एकदम, जैसे ये जो एडवांस sunrise वाला हुआ ना, वही सेम प्रोसेस जो होता है delayed sunset वाला में भी होता है। वो देखेंगे बेटा कैसे होगा, ठीक, इसको भी देख लेते हैं, अभी तुरंत देख लेंगे। फिर से हम लोग होरिजन बनाएंगे, ठीक, फिर से हम लोग क्या बनाएंगे, यहाँ पे होरिजन बनाएंगे, ठीक। इस बार क्या करेंगे हम कि सन को इधर करेंगे, ठीक, यानी कि सनसेट हो गया है। अभी क्या हो गया, सनसेट हो गया, ये सनसेट, ये क्या है, sunrise, ओके, सनसेट कर दिए। अब देखिए सनसेट हो गया, सन क्या हो गया, सेट हो गया। यहाँ पे हमारा क्या है, आँख है, क्या है बेटा, आँख है, ठीक, हमारा आँख है तो सनसेट हो गया। तो देखिए यहाँ से क्या होगा, सनसेट हो गया तो यहाँ से रे ऑफ लाइट निकला और सेम प्रोसेस से हमारी आंखों तक जाएगी। क्या होगा बेटा, सेम प्रोसेस से हमारी आंखों तक जाएगी। और ये जो आंखों तक जाएगी तो ये कुछ होता है पीछे इस तरह रॉकेट की तरह क्या होता है, इमेजिनरी रे ऑफ लाइट क्या होता है पीछे छोड़ते जाता है और जो है यहाँ पे इमेजिनरी सन फिर से बना देता है। और ये सन जो होता है वर्चुअल सन होता है। और ये जो होता है सनसेट होने के बाद भी, ठीक, ये सनसेट होने के बाद भी दो मिनट तक हमें दिखाई देता है। कितना मिनट तक दिखाई देता है बेटा, दो मिनट। समझ में आई बात, कितना मिनट तक, जैसे सनसेट हो गया दो मिनट बाद भी हमें ये दिखाई देता है। फिर से मैं बोल रहा हूँ, जैसा प्रोसेस इसमें हुआ सेम उसी तरह का प्रोसेस इसमें भी होता है delayed sunset में। ये क्या है, delayed sunset. Sunset तो हो गया रहता है, लेकिन हम लोगों को क्या पता चलता है कि दो मिनट बाद भी सन हमें दिखाई देता है। वो एक्चुअली में रियल सन हम लोग नहीं देखते हैं, ये सन का जो है वर्चुअल इमेज देखते हैं, ठीक ना। ये सन का क्या देखते हैं बेटा, वर्चुअल इमेज देखते हैं। क्यों? क्योंकि ये जब refraction ऑफ, ये atmospheric refraction से क्या होता है कि ये डेंसर पार्ट की तरफ बेंड होता है, और डेंसर पार्ट की तरफ जब बेंड होता है हम लोग के आंखों में कौन सा रे दिखाई देता है, इसका एक वर्चुअल रे दिखाई देता है, और यही हमें क्या होता है, डिले सनसेट। तो देखिए एक्स्ट्रा कितना मिनट का डिफरेंस हुआ सनसेट और sunrise में बेटा, ये क्वेश्चन आता है, ठीक। Sunrise में क्या हुआ, दो मिनट पहले हुआ तो दो मिनट ये एक्स्ट्रा हो गया, और सनसेट क्या हुआ, दो मिनट बाद तक हमें दिखाई दिया, यानी कि दो और दो चार का, यानी कि टोटल क्या हो गया टाइम, टोटल टाइम का फ़ायदा कितना हुआ, आ, two minute, two plus two यानी कि फोर मिनट का जो है फ़ायदा होता है। Advance sunrise and delayed sunset के बीच में कितना मिनट का फ़ायदा होता है बेटा, फोर मिनट का, क्योंकि एडवांस दो मिनट होता है और डिले में क्या होता है दो मिनट। तो ये हमारा atmospheric refraction का कुछ पार्ट हम लोग पढ़ लिए, अभी कुछ और पढ़ेंगे, तब तक इसको हम क्या करेंगे, बोर्ड को थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं। तो अब जो हम लोग को पढ़ना है बेटा, अब देखिए क्या क्या पढ़ना है हम लोग को इसी चैप्टर में, इसी का atmospheric refraction का ही पार्ट हम लोग को अभी चार टॉपिक्स और छोटे-छोटे पढ़ना है, ठीक। ये भी जो होता है atmospheric refraction के वजह से ही होता है। देखिए स्कैटरिंग ऑफ लाइट पहला हम लोग को पढ़ना है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट का, का मतलब होता है बेटा कि एटमॉस्फेयर में जो डस्ट पार्टिकल हुआ या एयर पार्टिकल हुआ, उससे जो होता है लाइट जो है ना टकरा करके बिखर जाना किसी रैंडम डायरेक्शन में, ठीक। लाइट का बिखरना ही क्या होता है, scattering of light, the spreading of light in random direction after, uh, reflection through atmospheric dust particle और एयर पार्टिकल, और किसी भी चीज में टकरा करके जो लाइट चारों डायरेक्शन में फैल जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो स्कैटरिंग में क्या होता है, एक्चुअली व्हाइट लाइट क्या होता है, डिफरेंट कलर में भी टूट जाता है, ठीक। अब देखिए स्कैटरिंग ऑफ लाइट का तो बहुत सिंपल है कि जैसे किसान बीज को छींटते हैं ना, खेत जब बोया जाता है, ठीक, फसल उगाने के लिए, तो खे-, ये ऐसे बीज को स्प्रेड किया जाता है खेतों में, ठीक, या जो, अ, फर्टिलाइजर्स होता है उसको भी स्प्रेड किया जाता है खेतों में। तो उसी तरह से जो बेटा स्कैटरिंग ऑफ लाइट में क्या होता है, लाइट जो होता है चारों तरफ, यानी कि चारों डायरेक्शन में, मतलब हर डायरेक्शन, चारों नहीं, जितना भी डायरेक्शन होता है रैंडम किसी भी डायरेक्शन में स्कैटर कर गया, यानी कि स्प्रेड कर गया, और उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। अब देखिए उसके बाद जो सेकेंड है tyndall effect. तो देखिए बेटा tyndall effect जो होता है ना, केमिस्ट्री में भी पढ़ना होता है और फिजिक्स में भी पढ़ना होता है। तो अभी तो हम लोग फिजिक्स में भी पढ़ेंगे और केमिस्ट्री में भी हम इसको देख लेंगे। देखिए tyndall effect का एक एग्जाम्पल पहले आप देख लीजिए। आप लोग कभी आप लोग देखे होंगे घर में अंधेरे से घर में जाइएगा तो एक किसी होल से एक रे ऑफ लाइट आ रही होती है, ठीक, किसी होल से रे ऑफ लाइट आ रही होती है, बीम ऑफ लाइट आती है, ठीक, और उससे क्या होता है कि आपको डस्ट पार्टिकल उसमें बहुत सारा तैरते हुए दिखाई देता है, ठीक ना, बहुत सारा, अ, डस्ट पार्टिकल उसमें तैरते हुए दिखाई देता है, पूरा पाथ जो होता है क्लियर दिखता है, उसी को हम लोग tyndall effect बोलते हैं, समझ में आई बात? उसमें क्या होता है कि जो रे ऑफ लाइट होता है ना वो स्कैटर करता है, जो डस्ट पार्टिकल उसमें, जो एटमॉस्फेयर में डस्ट पार्टिकल और जो ऑक्सीजन या जो एयर होते हैं उसके पार्टिकल से क्या होता है कि सन रे जो होता है वो टकरा जाता है और टकरा करके स्प्रेड करता है, ठीक ना। और उससे क्या होता है कि जो, अ, डस्ट पार्टिकल का जो रैंडम जो डायरेक्शन होता है वो भी हम लोग का विजुअल होता है, उसी को tyndall effect बोलते हैं। समझ में आई बात है? तो tyndall effect कुछ ज़्यादा नहीं है, बस ये क्या होता है कि आपका ये, अ, डस्ट पार्टिकल से टकरा करके <coughs> और बिखर जाना, ठीक, the scattering of, uh, ray of light, ठीक, आफ्टर रिफ्लेक्शन और, अ, after reflection from the, uh, dust particle और the obstacle in their path, मतलब उसके रास्ते में जो भी ऑब्स्टेकल आएगा उससे जो टकरा करके स्प्रेड हो रहा है, स्कैटर कर रहा है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, tyndall effect. ये हो गया फिजिक्स के अकॉर्डिंग, ठीक, फिजिक्स के अकॉर्डिंग, ठीक। अब देखो ये क्या होता है, अब केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग क्या होता है कि सॉल्यूशन बनाते हैं हम लोग, ठीक। तो सस्पेंडेड सॉल्यूशन होता है, कोई कोई सॉल्यूशन होता है कि उसका जो सॉल्यूट होता है वो तैरते रहता है, ठीक, तैरते रहता है। और अगर इससे हम लोग रे ऑफ लाइट गुजारते हैं तो वो क्या करता है कि जो तैर रहा है जो सस्पेंडेड पार्टिकल उससे टकरा करके बिखर जाता है। समझ में आई बात? हेट्रोजीनियस, अ, मिक्सचर के बारे में आप लोग जानते होंगे, जो कंप्लीटली मिक्स नहीं होता, जो वाटर में सॉल्वेंट में कंप्लीटली, अ, सोलुबल नहीं होता, तो वो जो उसमें उसका जो सॉल्यूट होता है बेटा वो सस्पेंडेड मतलब चारों तरफ जो होता है सॉल्यूशन में तैरते रहता है। अगर उससे हम लोग रे ऑफ लाइट गुजारते हैं तो क्या होता है कि वो जो सस्पेंडेड पार्टिकल होते हैं उनसे रे ऑफ लाइट क्या होता है, टकराता है, और टकरा करके क्या हो जाता है, स्कैटर हो जाता है। जैसे कि एटमॉस्फेयर में क्या होता है, डस्ट पार्टिकल से टकरा करके स्कैटर हो जाता है, और उसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, tyndall effect. क्या बोलते हैं, tyndall effect बोलते हैं, ठीक। तो ये फिजिक्स के में हो गया कि एटमॉस्फेयर में जो प्रेजेंट डस्ट पार्टिकल और एयर पार्टिकल है जिसका वेवलेंथ इसके रे ऑफ लाइट के वेवलेंथ से बड़ा होगा, उससे टकरा करके स्कैटर कर जाता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, tyndall effect. समझ में आई बात? और रही बात केमिस्ट्री में, तो जो सस्पेंडेड पार्टिकल इन सॉल्यूशन होता है उसमें, उससे अगर उस सॉल्यूशन से हम लोग रे ऑफ लाइट गुजार रहे हैं और वो रे ऑफ लाइट जो सस्पेंडेड पार्टिकल से टकरा करके चारों दिशा में या किसी भी दिशा में रैंडम कोई भी दिशा में अगर वो स्कैटर कर रहा है बेटा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, tyndall effect. यानी कि फिजिक्स के अकॉर्डिंग भी और केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग भी क्या होता है, लाइट क्या करता है, स्कैटर करता है। समझ में आई बात? तो ये हो गया टिंडल। हमारा थर्ड जो है why sky is blue. देखिए यहाँ पे जो है ना ये स्कैटरिंग ऑफ लाइट के वजह से होता है। ये क्यों होता है, due to, uh, due to Due to scattering of of light. देखिए क्या होता है, ब्लू क्यों दिखता है स्काई? देखिए <clears throat> sky blue क्यों दिखता है कि देखिए जब स्कैटरिंग ऑफ लाइट होता है तो क्या होता है कि व्हाइट लाइट जो होता है वो सेवन डिफरेंट कलर में टूटता है, जैसे डिस्पर्सन का प्रोसेस हम लोग पढ़ते हैं, ठीक। तो हमारी आंखों तक जो होता है वो कौन पहुंचता है, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा हो, ठीक, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा हो। तो देखिए ब्लू लाइट जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा स्कैटर कर जाता है पहले ही ब्लू, क्योंकि इसका जो वेवलेंथ होता है ना वो कम होता है, इसमें फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होता है। जैसे हम लोगों ने पढ़ा था आ, ये विबगियोर, ठीक, विबगियोर हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक। तो हम लोग क्या पढ़ा था कि जैसे जैसे नीचे आता है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ता है, ठीक, और ऊपर जाते हैं तो वेवलेंथ बढ़ता है, ठीक। तो देखिए ब्लू लाइट का जो है ना, ब्लू का वो स्कैटर जल्दी हो जाता है क्योंकि उसका वेवलेंथ छोटा होता है, पार्टिकल उसका वेवलेंथ छोटा होगा तो उससे बड़ा वेवलेंथ वाले पार्टिकल से अगर वो टकराता है तो पहले ही क्या हो जाएगा बेटा, स्कैटर कर जाता है। तो स्काई में जो होता है क्या कि ब्लू लाइट जो होता है बहुत इजीली जो होता है स्कैटर कर जाता है हमारी आंखों तक पहुंचने से। देखिए देखिए रे ऑफ लाइट कहाँ से आती है, सन से। सन और हमारी आंखों के बीच में कितना दूरी है बेटा, बहुत ज़्यादा दूरी है। तो वहाँ से हमारी आंखों तक आने में ब्लू लाइट का स्कैटरिंग हो चुका रहता है, ठीक। क्या हो जाता है, वो बिखर चुका रहता है, क्योंकि उसके पास क्या होता है, फ्रीक्वेंसी तो ज़्यादा है लेकिन वेवलेंथ क्या है, कम है, और वो कम वेवलेंथ वाले ज़्यादा स्कैटर करते हैं, तुरंत टकरा करके बिखर जाएंगे, शहीद हो जाता है पहले ही वो, ठीक। हम लोग के आंखों तक आने से पहले ही निपट चुका होता है, ठीक, सॉरी शहीद नहीं बोल यूज करेंगे, <laughs> ठीक। वो पहले ही क्या होता है, टकरा करके बिखर जाता है। इसके वजह से क्या होता है, ब्लू लाइट जो होता है ज़्यादा स्कैटरिंग होता है, ठीक, और उसको स्कैटर होने की वजह से क्या होता है, स्काई में क्या हो जाता है, स्प्रेड कर जाता है। इसीलिए हम लोग को स्काई क्या दिखता है, ब्लू। कैसा दिखता है, ब्लू, ठीक। क्यों? क्योंकि उसका स्कैटरिंग जल्दी हो जाता है, हमारी आंखों तक पहुंचने से पहले ही वो निपट चुका रहता है, वो स्प्रेड कर चुका रहता है। ये हो गया। अब देखिए उसके अपोजिट में सेम यही रीजन है, why the sun appears red at sunrise and sunset, ठीक। अब ये पूछ रहा है कि sunrise और सनसेट के टाइम जो होता है सन रेड क्यों दिखता है। ये क्वेश्चन है वेरी सिंपल, वेरी सिंपल। कैसे, देखिए उसके समझाने के लिए हम एक चीज बताते हैं। और देखो बेटा, आप लोगों को लेक्चर तो हो रहा है, पढ़ा रहे हैं, लेकिन बीच बीच में आप लोगों को मोटिवेशनल कोर्स भी जाते रहेंगे, ठीक। आप लोग मोटिवेट होते रहना और फुल एफिशिएंसी और एनर्जी के साथ पढ़ाई करते रहना, ठीक। और पढ़ाई ऐसे करना है जैसे कि कैरियर ओरिएंटेड हो, मतलब एक टारगेट ले करके अपने को पढ़ाई करना है, ऐसे नहीं कि पेपर जैसा लेकर के बैठ गए, बस पेपर पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं, कोई उसका फायदा हो नहीं रहा, टाइम तो दे रहे हैं लेकिन उसका आउटपुट कुछ आ नहीं रहा है। समझ में आई बात? तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसे पढ़िए कि उसका कुछ आउटपुट आए और मजबूती रहना चाहिए, ठीक ना। तो पहले ये पढ़ लेते हैं, लेकिन उसके बाद एक मोटिवेशनल कोर्स आपको देंगे एकदम धमाकेदार, जो कि आपको एनर्जी देगा, बूस्ट करेगा, ठीक। तो देखिए ये पहले ये देख लेते हैं हम लोग। देखो क्या होता है बेटा कि ये ओरिजिन वाला अभी पढ़े थे ना, रुको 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 रुको, हड़बड़ाना नहीं है। देखिए ये हमारा क्या है, ओरिजिन है, ठीक, ओके, ओरिजिन है। यहाँ पे हमारा क्या है, आंख है, ये क्या है, आंख है, ठीक। मान लीजिए, मान लीजिए कि यहाँ सन है, ठीक, सन है, तो यहाँ से ये बहुत लॉन्गेस्ट पाथ इसको तय करना है। देखिए आंख इस साइड है और सन, sunrise की बात बता रहा, sunrise के समय एकदम लॉन्गेस्ट पाथ पे सन रहता है, sunrise यहाँ से sunrise हो रहा है, ईस्ट डायरेक्शन इसको मान लेते हैं, ईस्ट से ही होता है, ठीक। और हमारे यहाँ कहाँ है, वेस्ट में है, कहाँ है बेटा, वेस्ट में है, ठीक। तो देखिए ईस्ट से वेस्ट में जो होता है लॉन्गेस्ट पाथ होता है, यानी कि सन रेज को हमारी आंखों तक जाने में सबसे ज़्यादा लंबा डिस्टेंस तय करना है। तो देखिए बेटा क्या होता है, लंबा डिस्टेंस तय करना होता है तो जो यहाँ से रे ऑफ लाइट जाता है तो हमें पता है कि व्हाइट लाइट में सेवन डिफरेंट कलर होते हैं, ठीक। और जो जिसका फ्रीक्वेंसी ज़्यादा और वेवलेंथ कम होता है, ठीक, वेवलेंथ जिसका कम होता है वो पहले ही क्या हो जाता है बेटा, बिखर जाता है, पहले ही क्या हो जाता है, बिखर जाता है, क्या होता है, स्कैटर कर जाता है, ठीक। और जिसका सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होता है वही हमारी आंखों तक पहुंचता है। तो सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ होता है वो होता है रेड कलर का। किसका बेटा, रेड कलर का मैक्सिमम वेवलेंथ होता है, ठीक ना, ठीक। तो वही रेड कलर ही हमारी आंखों तक सिर्फ पहुंच पाता है, बाकी जो है सब स्कैटर होकर के बिखर जाते हैं, मर मिट जाते हैं इधर ही। समझ में आई बात, इनका बिखराव इधर ही हो जाता है, समझे। ये, अ, केवल रेड कलर का जो लाइट है वो हमारी आंखों तक पहुंचता है, क्यों? क्योंकि वे-, उसका वेवलेंथ मैक्सिमम होता है, और जिसका वेवलेंथ मैक्सिमम होगा वही क्या होगा, लॉन्गेस्ट पाथ को ट्रेवल करके हमारी आंखों तक पहुंचता है बेटा, समझ में आई बात। और बाकी सबका जो है वेवलेंथ कम होता है, छोटा होता है, इसलिए वो हमारी आंखों तक नहीं पहुंच पाता है, ओके। तो ये रीजन हो गया sunrise का। वही सेम ऐसे ही सनसेट का भी हो गया। सनसेट में यहाँ सन है और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, आंख इधर हो, चलो भाई यहाँ बना ही देते हैं, इतना क्यों, ये सनसेट हो गया, सनसेट ये क्या है, स, ये ऊपर लिखते हैं sunrise, ओके, ये sunrise है। यहाँ पे हमारी क्या है, नैन है, नैना रे, तू ही बुरा तुझसे बुरा ना कोई। देखो आँख से बुरा कोई नहीं होता है। आँख जो है ना हमेशा बुरे चीज़ों को देखने की ओर ज़्यादा जाता है, ठीक ना। तो एक गाना है, नैना रे तुझसे बुरा कोई, मतलब तुझसे ना बुरा कोई, मतलब तुझसे बुरा कोई नहीं, आँख से बड़ा, क्योंकि नज़र नज़र का फेर है बेटा, सारा गुनाह इन नज़रों को ही, ठीक ना, ठीक। तो नयन है ये हमारे, और ये यहाँ से देखिए जो है सन रे आ रहा है, ठीक। तो ये देखिए सनसेट हो रहा है, वेस्ट में होता है, और हमारी आँख कहाँ है बेटा, ईस्ट में है, ठीक। तो इस सन रेज को मैक्सिमम डिस्टेंस को कवर करना होता है, और मैक्सिमम डिस्टेंस कौन सा कलर कवर करता है बेटा, रेड। कौन सा कलर करेगा, रेड करेगा, ठीक। बाकी सब रेड जो कलर होता है वो पहले ही स्कैटर करके इधर ही निपट जाएंगे, बाकी सब का सब क्या हो जाएगा बेटा, इधर ही स्कैटर करके निपट जाएंगे। बाकी पहुंचता कौन सा कलर है, सिर्फ और सिर्फ रेड कलर पहुंचता है। तो इसीलिए, इसीलिए जो है सन जो है appears red at sunrise, sunrise and sunset, मतलब सनसेट के टाइम अपीयर होता है क्या, रेड। समझ में आई बात है? तो ठीक, तो ये हमारी, अ, <clears throat> आज का लेक्चर है, और इस, इसी के साथ जो है हमारा human eye and colourful world का समापन होता है। और हम लोग जो नेक्स्ट लेक्चर पढ़ेंगे बेटा, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे ये, अ, numerical on electricity. Electricity chapter जो क्लास 10th का है उस पर हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे, और न्यूमेरिकल और मैक्सिमम जो न्यूमेरिकल होगा वो, अ, इस पे होगा आपका कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर पे होगा, ठीक ना। कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर पे हम न्यूमेरिकल कर लेंगे, और उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी का ही वन शॉट रिवीजन कराएंगे, ठीक। वन शॉट में मतलब एक घंटा, एक घंटा बीस मिनट का रहेगा, उसमें पूरा का पूरा चैप्टर जो है इलेक्ट्रिसिटी का हम पूरा एक्सप्लेन कर देंगे। न्यूमेरिकल पहले करा लेंगे और वन शॉट रिवीजन जो होगा बेटा बाद में करेंगे। समझ में आई बात? तो जो है नेक्स्ट लेक्चर जो दो आने वाले हैं वो इलेक्ट्रिसिटी का बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, और उसके बाद उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट का भी वन शॉट रिवीजन हम लोग लेंगे। तो आप लोग बहुत, अ, टेंथ वाले जो बच्चे अभी बोर्ड के जो एग्जाम देने वाले हैं ट्वेंटी सेवन फेब से, तो आप लोग को तो बहुत अभी स्ट्रांगली पढ़ना पढ़-, पढ़ना है और एकदम हारना नहीं है। आपके लिए कोर्स लेकर के आए हुए हैं, वो कोर्स आप तक तुरंत अभी हम भेजेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद बेटा, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट, अ, इलेक्ट्रिसिटी के लेक्चर में numerical and one shot revision के साथ। जय हिंद।